दोस्तों, rummy एक ऐसा स्किल का गेम है, अगर इसे आप ऑनलाइन रियल मनी के लिए खेलते हो तो आप इसे अगर थोड़ी सी समझदारी के साथ खेलो तो इसके अंदर आप रोज की पांच दस हजार रुपए की अर्निंग बना सकते हो। लेकिन अगर वहीं पर आपने बिना समझदारी के खेला तो आपका इस गेम के अंदर लाखों रुपए का नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि इस गेम के अंदर फाइनेंशियल रिस्क इन्वॉल्व है। ये वार्निंग तो आपको सब जगह मिली जाती होगी। आज मैं आपको यहां पर यह बताने जा रहा हूं कि कौन सी rummy एप्लीकेशन आपके लिए बहुत बढ़िया है। मैं यहां पर Magic Rummy को प्रमोट नहीं करूंगा, डोंट वरी। मैं आपको जेन्युइनली बताऊंगा कि कौन सी rummy एप्लीकेशन आपके लिए बढ़िया है, जहां पर खेलने से आप रोज के पांच दस हजार रुपए आराम से बना सकते हो। अब वो पांच से दस हजार रुपए बनेगा कैसे, यही आज की वीडियो का टॉपिक है और यही आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूं। लेकिन अगर आप कोई सा भी ऑनलाइन रियल मनी का गेम खेलते हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट करके लिखो कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। तो वापस आते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। अगर आप मार्केट में जो भी बड़े rummy के ब्रांड है उनको आप देखोगे तो Rummy Circle आपको मिलेगा, सबसे पुराना ब्रांड है, ए टू थ्री वहां पर मिलेगा जिसका कि शाहरुख खान एडवर्टाइजमेंट करते हैं। उसके अलावा आपको जंगली rummy वहां मिलेगी, गेम्स क्राफ्ट का Rummy Culture rummy टाइम आपको वहां पर मिलेगा और Magic Rummy जिसको कि मैं रिकमेंड करता हूं वो भी आपको वहां पर मिलेगी। दोस्तों, rummy गेम के अंदर पैसा बनाना ये कोई बच्चों का खेल नहीं है। इसमें 70% प्लेयर हमेशा लॉस में रहते हैं, केवल 25 से 30% प्लेयर ही है जो इसके अंदर पैसा बना के ले जाते हैं। और दोस्तों, जब से नई गवर्नमेंट की जीएसटी पॉलिसी आई है तब से इस गेम के अंदर पैसा बनाना और ज्यादा मुश्किल हो गया है। आप देखोगे कि जितने भी बड़े ब्रांड है क्या कर रहे हैं, इस टाइम आपकी विड्रॉल के ऊपर उनकी पूरी नजर है। अब आप देखो Rummy Circle जैसा ब्रांड क्या करता है। मैंने यहाँ पर अगर एक हजार रुपए ऐड किए, एक हजार रुपए का टू प्लेयर का डील rummy गेम खेला, तो यहाँ पर मैं सत्रह सौ अस्सी रुपए मैंने विन किए, तो कायदे से मुझे सत्रह सौ अस्सी रुपए विड्रॉल बैलेंस के अंदर मिलने चाहिए थे, जिसे मैं सीधा अपने बैंक अकाउंट में निकाल लूं और मुझे सात सौ अस्सी रुपए का प्रॉफिट हो जाए। लेकिन आपको सुनकर सरप्राइज होगा कि मुझे पूरे सत्रह सौ अस्सी रुपए मिलते ही नहीं है। मुझे दिखाई तो देते हैं कि मैंने सत्रह सौ अस्सी रुपए विन करे, लेकिन Rummy Circle चालाकी से आपके हजार रुपए वापस डिपॉजिट के अंदर ट्रांसफर कर देता है और विड्रॉल के अंदर आपको सिर्फ सात सौ अस्सी रुपए मिलते हैं। यानी कि आप हजार रुपए गेम में लगाते हो और गेम जीतने के बाद आप सिर्फ सात सौ अस्सी रुपए ही वहां पर विड्रॉ कर सकते हो। यानी कि जो पैसा आपने लगाया है जीतने के बाद आपको वो पैसा भी पूरा नहीं मिल रहा है। आपने जो हजार रुपए जो आपके डिपॉजिट में ट्रांसफर हुए विड्रॉल से, उस हजार रुपए से जब आप अगला गेम खेलोगे तो वो गेम आप डेफिनेटली हारोगे ही हारोगे। पहला गेम जो आप जीते हो उसके कार्ड्स आप देख लेना, और जो बाद में आपका बैलेंस विड्रॉल से डिपॉजिट में ट्रांसफर हुआ है उसके बाद आपके पास जो कार्ड आएंगे वो आप देख लेना। यानी कि वो हजार रुपए कहने को डिपॉजिट में है, लेकिन 90% चांसेस है कि वो पैसा आप हारोगे ही हारोगे। तो कहने का मतलब आपने हजार रुपए लगाए और आपने गेम जीता और आपको सात सौ अस्सी रुपए मिलेंगे जिसे आप अकाउंट में निकाल लो। ये तो बात हुई Rummy Circle की।
अब Rummy Culture क्या कर रहा है, मान लो वहां पर आपने सत्रह सौ रुपए जीते हैं तो वो आपको पूरे हजार रुपए ट्रांसफर नहीं करेगा, उसका कुछ पार्ट आपका वहां पर deposit में ट्रांसफर करेगा और कुछ पार्ट आपको विड्रॉल के अंदर देगा। मतलब जितनी आपने game entry fees लगाई है उससे कुछ पैसे फालतू आपको मिल जाएंगे। सेम rummy टाइम के अंदर भी यही होता है। rummy टाइम में मान लो आपने पांच सौ रुपए का डील गेम खेला और आप जीत गए, वैसे तो आपको नौ सौ रुपए मिल गए। अब कायदे से आपको नौ सौ रुपए सीधा बैंक में निकालने की परमिशन होनी चाहिए, लेकिन वहां पर विड्रॉल के टाइम पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं कि या तो आप छह सौ बारह रुपए निकाल लो और बाकी पैसा deposit में ट्रांसफर कर लो, या पूरा नौ सौ आप deposit में ट्रांसफर कर लो, उसके ऊपर आपको पैंतालीस रुपए का और आपको प्रोमो कैश दे देंगे, जिसे वो डिस्काउंट क्रेडिट कहते हैं। अब वो पैसे को अगर मैं ट्रांसफर कर भी लूं, चलो मैं सोचता हूं कि यार चलो विड्रॉ नहीं करते भी और गेम खेल लेते हैं, तो जब मैं उसको ट्रांसफर करूंगा और उसके बाद जो मैं गेम खेलूंगा उसमें मेरे कार्ड ऐसे आएंगे कि मैं वो गेम जीत ही नहीं पाऊंगा। तो कहने का मतलब जब आप गेम में जीत जाते हो उसके बावजूद भी एक कंपनियां आपको पैसा जो आपकी विनिंग है उसको विड्रॉ नहीं करने दे रही है, और जबरदस्ती बिना आपके कंसेंट के, बिना आपके परमिशन के आपकी जो विनिंग अमाउंट है जो सीधा आपके बैंक अकाउंट में जानी चाहिए उसको ये कंपनियां वापस deposit के अंदर ट्रांसफर कर रही है ताकि आप दोबारा खेलो और फिर हार जाओ। दोबारा खेलने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जब भी आप नोट करना कि आपका पैसा विड्रॉल से deposit में ट्रांसफर हो रहा है, उसके बाद आप खेलते हो तो आपके कार्ड 90% केसेस में बिल्कुल बेकार आएंगे। अब ये इन्होंने सॉफ्टवेयर में कोई सेटिंग कर रखी है, ये मुझे नहीं पता है, तो जांच करने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन एक्चुअल में जो मुझे समझ में आता है कि 90% सिनेरियो में ऐसा ही होता है कि विड्रॉल के बाद जब आपका पैसा deposit में ट्रांसफर किया जाता है और फिर जो आप गेम खेलते हो वो गेम आप हारते ही हारते हो। और अगर आप मेरी बात से सहमत हो तो मुझे कमेंट करके बता देना कि आपके साथ ऐसा होता है कि नहीं होता। जीतने के बाद भी आप हार रहे हो, क्योंकि जिस पैसे को आप निकाल ही नहीं सकते वो विनिंग आपके किस काम की। अब आप सोच रहे होंगे कि यार वीडियो का टॉपिक तो था कि रोज के पांच से दस हजार रुपए कमाएं और आप यहां पर कर रहे हो नुकसान की बातें। तो दोस्तों मैं आपको यही समझाना चाह रहा हूं, अगर आपको रोज के पांच से दस हजार रुपए कमाने हैं तो किसी ऐसी एप्लीकेशन में मत खेलो जहां पर भी आपका पैसा विड्रॉल से deposit में बिना आपकी परमिशन के ट्रांसफर किया जा रहा है। और मैं Magic Rummy क्यों रिकमेंड करता हूं, क्योंकि Magic Rummy में ऐसे आपका पैसा विड्रॉल से deposit में नहीं ट्रांसफर किया जाता। सिर्फ जो प्रोमो पार्ट उन्होंने दिया है वही पैसा प्रोमो का deposit में जाता है। पूरी की पूरी game entry fees transfer कर रहे हैं ये लोग, यार आप कहां से जीतोगे, आप सोचो। इसलिए अगर अपने मेहनत से कमाए हुए पैसों से थोड़ा सा भी प्यार करते हो तो लिंक यहां पर दिया हुआ है, Magic Rummy dot in website से Magic Rummy को डाउनलोड कर लो या फिर गूगल में सर्च कर लो Magic Rummy, वहां पर आपको Magic Rummy dot co dot in नजर आएगा, वहां से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो इन दोनों जगह से डाउनलोड करने पर आपको एक स्पेशल गिफ्ट मेरी तरफ से मिलेगा। वो तब मिलेगा जब आप डाउनलोड करने के बाद उसका स्क्रीनशॉट मेरे व्हाट्सएप नंबर पर यहाँ शेयर करोगे। इन बड़े-बड़े ब्रांड से बाहर निकलो, इनके खर्चे बहुत ज्यादा हैं भाई। इनको शाहरुख खान, अजय देवगन और ऋतिक रोशन को करोड़ों रुपए महीने के देने हैं और वो सब आपकी जेब से जा रहे हैं। वहां से निकलो और Magic Rummy को डाउनलोड करो। इनका ब्रांड एम्बेसडर मेरे जैसा सिंपल इंसान है, कोई करोड़ों रुपए मैं इनसे नहीं लेता हूं, बहुत कम पैसे मैं इनसे लेता हूं और इसी वजह से ये कंपनी ऐसे स्कैम नहीं करती है जैसे कि आपको बाकी rummy एप्लीकेशन के साथ नजर आते हैं। गेम की कैलकुलेशन को समझो एक बार, इन जो जिन एप्लीकेशन में आप खेलो ना, इनकी ट्रांजेक्शन में इनके स्टेटमेंट जाके देखो कि आपके पैसे के साथ हो क्या रहा है। आप सीधा सीधा आपको इतनी कैलकुलेशन इतनी वहां पे कॉम्प्लिकेटेड मिलेगी कि आपको समझ में नहीं आएगा ये हुआ क्या, प्रोमो दिया, प्रोमो ले लिया, डिपॉजिट में दिया, फिर विड्रॉल में ले लिया, मतलब कर क्या रहे हैं लोग। और ऊपर से Rummy Culture, जब आप विड्रॉल करते हो उसके ऊपर भी पांच परसेंट के चार्जेस लगा देता है। मतलब ये सारी कहानियां तो हो रही है, उसके ऊपर अगर आप विड्रॉल करोगे तो विड्रॉल की फीस भी वहां पर आपको देनी पड़ रही है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी और इस वीडियो को देखने के बाद आप उन सारी एप्लीकेशन को अपने मोबाइल से अनइंस्टॉल कर दोगे जो आपकी विनिंग को, आपकी विड्रॉल को, जो आपके सीधा बैंक में जानी चाहिए थी, उसको बिना आपकी परमिशन के डिपॉजिट के अंदर ट्रांसफर कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़ा स्कैम है, ये आपके पैसे का पूरी तरह से नुकसान कर रहे हैं और इस तरह से आप कब लाखों रुपए के नीचे आ जाओगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो एक अच्छे प्लेयर बनने के साथ साथ एक समझदार प्लेयर बनो, समझदारी से खेलो। All the best, happy gaming, happy earning.